Hello everyone, welcome back to Himachal success book. आज हम डिस्कस करेंगे 29 January 2021 के Himachal Pradesh के Current Affairs. स्टार्ट करते हैं हमारी डिस्कशन। सबसे पहले है practice question. So the question is, where was the civil court inaugurated recently by Himachal Pradesh chief justice L Narayan Swamy? हाल ही में Himachal Pradesh के मुख्य न्यायाधीश एल नारायण स्वामी द्वारा कहां पर सिविल कोर्ट का उद्घाटन किया गया? ये चार ऑप्शंस हैं और जो भी करेक्ट आंसर है आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिएगा। वीडियो के एंड में हम इसको डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं आज की discussion. First question is, where did chief minister Jairam Thakur inaugurate the Jan Samvad Kaksh? मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने जन संवाद कक्ष का उद्घाटन कहाँ किया? ऑप्शन है केलोंग, नदौन, मंडी, भरमौर। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी मंडी। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने मंडी में जन संवाद कक्ष का उद्घाटन किया, आप इमेज में देख सकते हैं। और इस जन संवाद कक्ष को बनाने के लिए 117 लाख रुपए की लागत आई। किसी भी व्यक्ति को अगर कोई कंप्लेंट रजिस्टर करवानी होती थी तो उन्हें मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के ऑफिशियल रेजिडेंस पर शिमला जाना पड़ता था। कुछ लोगों को काफ़ी दिक्कत होती थी वहां जाने के लिए। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए हर जिले में एक एक जन संवाद कक्ष बनाया जाएगा और ऐसा ही एक जन संवाद कक्ष इसका उद्घाटन किया गया मंडी में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा। Director General of Police Sanjay Kundu appreciated the services of how many police officers for panchayat election duty? Police महानिदेशक संजय कुंडू ने पंचायत चुनाव ड्यूटी के लिए कितने पुलिस अधिकारियों की सेवाओं की सराहना की? ऑप्शन है 27, 31, 40, 50। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 31। पुलिस महानिदेशक Sanjay Kundu, director general of police Sanjay Kundu, Himachal Pradesh, इन्होंने सभी पुलिस वालों की सराहना की और जो जो भी पुलिस की लीडर्स थे जैसे कि superintendent of police, SHO, individually उनको अवार्ड भी दिए गए। तो टोटल 31 जो पुलिस ऑफिसर हैं उनकी सराहना की गई। इसके अलावा सराहना के पात्र सारे के सारे पुलिस वाले हैं, ऐसा कहा संजय कुंडू ने। How many buildings in Himachal Pradesh have been sanctioned by the central government under Pradhan Mantri Awas Yojana? प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत केंद्र सरकार द्वारा Himachal Pradesh में कितने भवन बनाने के लिए राशि मंजूर की गई है? ऑप्शन है 917, 1212, 1500, 2000। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 1212। तो प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत Himachal Pradesh में 1212 भवन बनाने के लिए धनराशि जारी की गई है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा और अगले दो महीने में लोगों को वो राशि मिल जाएगी। प्रत्येक परिवार के मुखिया को एक लाख पचासी हज़ार रुपये मिलेंगे भवन बनाने के लिए। और अभी तक प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के अंतर्गत Himachal Pradesh में 9,461 घरों का निर्माण हो चुका है। अगर हम बात करें प्रधानमंत्री आवास योजना की, प्रधानमंत्री आवास योजना इसे 25 जून 2015 को शुरू किया गया था और इसका लक्ष्य रखा गया है कि 31 मार्च 2022 तक 20 मिलियन घर बनाए जाएंगे जो भी गरीब हैं, चाहे वो शहरी इलाके में हो या फिर ग्रामीण इलाके में हो। और इस प्रधानमंत्री आवास योजना के दो कंपोनेंट हैं, एक है प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन और दूसरा है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, जिसे हम प्रधानमंत्री आवास योजना रूरल भी कहते हैं।
Which of these जजेस has taken charge as the जज of the Himachal Pradesh high court? इनमें से कौन से न्यायाधीश ने हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में पदभार ग्रहण किया है? ऑप्शन है justice Sureshwar Thakur, justice Trilok Singh Chauhan, justice Ajay Mohan Goyal, justice Ravi Malimath. इसका करेक्ट आंसर है option D justice Ravi Malimath. तो जस्टिस रवि मलिमठ पहले ही उत्तराखंड हाईकोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस थे और अब इनकी ट्रांसफर हो चुकी है हिमाचल प्रदेश में और यहाँ पर ये as a justice, as a जज काम करेंगे। जस्टिस रवि विजय कुमार मलिमठ, आप इमेज में देख सकते हैं। अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश के हाई कोर्ट की, तो हिमाचल प्रदेश कोर्ट ऑर्डर 1948 के तहत 15 अगस्त 1948 को हिमाचल प्रदेश में कोर्ट ऑफ जुडिशियल कमिश्नर की स्थापना की गई थी और इसे स्थापित किया गया था हर्विंगटन, जो कि कैल्स्टन एरिया में है शिमला में। जुडिशियल कमिश्नर कोर्ट एक्ट 1950 के तहत इसने कार्य किया। उसके बाद वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में दिल्ली हाई कोर्ट एक्ट को इनेक्ट किया गया और 1 मई उन्नीस सौ सतासठ से जो हिमाचल प्रदेश का उस समय जुडिशियल कमिश्नर का कोर्ट था उसे यूनियन टेरिटरी ऑफ हिमाचल प्रदेश का Himachal Pradesh bench of Delhi high court बना दिया गया और दिल्ली हाई कोर्ट के अंतर्गत इसने सारा कार्य करना शुरू किया। वर्ष 1971 में जब हमें पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ तब हिमाचल प्रदेश का हाई कोर्ट इस्टेब्लिश किया गया, सेपरेट हिमाचल प्रदेश का हाई कोर्ट। और हिमाचल प्रदेश का हाई कोर्ट रेवेंसवुड शिमला में है। और उस समय जब हिमाचल प्रदेश का हाई कोर्ट इस्टेब्लिश किया गया था वर्ष 1971 में, तो उस समय एक चीफ जस्टिस और दो जजेस थे। आप देख सकते हैं ये ओल्ड बिल्डिंग है रेवेंसवुड में और ये न्यू बिल्डिंग है हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की। इसके अलावा अभी प्रेजेंटली हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं जस्टिस एल नारायण स्वामी, आप इमेज में देख सकते हैं। टोटल नाइन प्लस वन जजेस हैं, 9 इसमें जजेस हैं और 1 चीफ जस्टिस हैं हमारे, और ओनली फीमेल जज हैं जस्टिस ज्योत्सना रेवाल दुआ, आप इमेज में देख सकते हैं। Next is Surjit Singh Guleria, DIG of Border Security Force South Bengal Frontier was awarded which medal on the seventy second Republic Day? सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ दक्षिण बंगाल फ्रंटियर के डीआईजी सुरजीत सिंह गुलेरिया को बहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर किस पदक से सम्मानित किया गया? ऑप्शन है Padmashri, Fields medal, President's police medal gallantry, hill commander award. इसका करेक्ट आंसर है option C President's police medal gallantry. तो सुरजीत सिंह गुलेरिया ये हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं और इन्हें राष्ट्रपति पुलिस पदक वीरता से सम्मानित किया गया। आप इमेज में देख सकते हैं ये हैं सुरजीत सिंह गुलेरिया, हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले के देहरा तहसील के खैरिया गांव के रहने वाले हैं। वर्ष 2008 में इन्हें president police medal for meritorious service से सम्मानित किया गया था और वर्ष 2016 में president police medal for distinction service से इन्हें सम्मानित किया गया था।
डिस्कस करते हैं आज का practice question. So the question is, हाल ही में Himachal Pradesh के मुख्य न्यायाधीश एल नारायण स्वामी द्वारा कहां पर सिविल कोर्ट का उद्घाटन किया गया? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी थुनाग। पहले थुनाग के लोगों को जस्टिस के लिए मंडी कोर्ट में जाना पड़ता था, अब उन लोगों की इस प्रॉब्लम को दूर कर दिया, थुनाग में एक सिविल कोर्ट का उद्घाटन कर दिया गया। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। और अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.